Good morning friends. तो Prelims Booster का पहला टॉपिक देखते हैं जो कि है conflict between Indian fisherman and Lankan navy. तो रिसेंटली अभी क्या हुआ है कि तमिलनाडु के चार फिशरमैन थे जिनकी बॉडी मिली है अभी तमिलनाडु के कोस्ट पे। तो ये बिलीव किया जा रहा है कि वो श्रीलंकन नेवी ने उनको शायद मार दिया है। तो ये एक कॉन्फ्लिक्ट क्या है, बहुत पुराना कॉन्फ्लिक्ट है कि जो हमारे तमिलनाडु के फिशरमैन हैं और उनके बीच में और एक श्रीलंका की नेवी के बीच में कॉन्फ्लिक्ट रहता है। क्योंकि क्या है कि जो इन जो तमिलनाडु के फिशरमैन हैं they go near to Sri Lankan coast और वो वहाँ पर फिशिंग करते हैं। तो ये बहुत पुराना कॉन्फ्लिक्ट चला आ रहा है कि वो एक तरह से उनकी जो सोवरेन टेरिटरी में एंटर कर जाते हैं, जो उनके एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन में एंटर कर जाते हैं, तो वहाँ पर एक कन्फ्लिक्ट हो जाता है और वो बहुत पुराना कन्फ्लिक्ट चलता आ रहा है। इसके बारे में थोड़ा सा देखते हैं, ठीक है। जो रामेश्वरम के, रामेश्वरम बिल्कुल पास में है, श्रीलंका के बिल्कुल पास है, तमिलनाडु का पार्ट है। रामेश्वरम कोस्ट के जो फिशरमैन है वो जो तलाईमनार और कच्चातीवू कोस्ट है, एक आइलैंड्स है कच्चातीवू, कच्चातीवू एक आइलैंड है एक तरह से, तो वहाँ पर ये जाके ना फिशिंग करते हैं, ठीक है। तो ये बहुत पहले से चला आ रहा था। श्रीलंकन सिविल वॉर आपको पता है, एलटीटी वाली के साथ जो श्रीलंकन एक तरह से आर्मी की, आर्म्ड फोर्सेस की जो वॉर चल रही थी, उस टाइम पर ये जो फिशिंग थी वो वहाँ पर अलाउ की जाती थी, क्योंकि जो श्रीलंकन आर्मी थी वो भी इन फिशरमैन का यूज़ करती थी एज एज स्पाइज, और जो एलटीटी थी वो भी इनको आने देती थी क्योंकि वो भी इनका एज स्पाइज यूज़ करती थी, ठीक है। तो लेकिन क्या हुआ कि 2009 में ये सिविल वॉर जो है वो एंड हो गई। तो ना तो अब एलटीटी रही, एलटीटी को ज़रूरत रही इनकी, और ना ही श्रीलंकन नेवी को इनकी ज़रूरत रही। तो अब उसके बाद से इनको वहाँ से इन्होंने भगाना शुरू कर दिया श्रीलंकन नेवी ने कि नहीं, अब आप यहाँ पर फिशिंग नहीं कर सकते, ठीक है। फिर जब ये थ्री ये जो श्रीलंका I mean Tamil Nadu के जो फिशरमैन हैं, इनके पास बहुत अच्छे जो है ट्रॉलर्स होते हैं एज़ कंपेयर टू श्रीलंका के जो फिशरमैन हैं। तो जो श्रीलंका के फिशरमैन हैं वो थोड़े से बैकवर्ड हैं इस मामले में, फिशिंग के मामले में, ठीक है। जो तमिलनाडु के फिशरमैन हैं they have modern trawlers और ये वहाँ जाकर फिशिंग करते हैं। तो जो श्रीलंका के जो फिशरमैन हैं वो कंप्लेन करते हैं अपनी नेवी को कि these Tamil Nadu fisherman जो हैं वो हमारे रिसोर्सेज को लेके जा रहे हैं, तो आप इनको रोको, ठीक है। तो श्रीलंकन जो नेवी है इनको वो वहाँ से भगा देती है कई बार, और कभी कभी जो वो कन्फ्लिक्ट है वो एक तरह से डेडली हो जाता है। और ऐसी सिचुएशन में जैसे अभी रिसेंटली हुआ है, तो ये एक तरह से बिलीव किया जा रहा है कि उनको श्रीलंकन नेवी ने मार दिया है, ठीक है। तो ये एक तरह से हम थोड़ा सा इसमें हमको क्या देखना इंपॉर्टेंट है, एक तो हमको कच्चाथीवू आइलैंड जो आइलैंड है एक तरह से वो वो श्रीलंका को हमने 1974 में इंदिरा गांधी जी की गवर्नमेंट थी, उन्होंने श्रीलंका को दे दिया था without even consulting the Tamil Nadu government, ठीक है। तो उसमें क्या कहा था कि कच्चाथीवू आइलैंड जो है उसमें उसको हम आपको दे तो रहे हैं, श्रीलंका को कहा था, लेकिन आपको इंडियन फिशरमैन को इस आइलैंड को जो है वो एक तरह से एक्सेस देना पड़ेगा किस किस चीज़ों के लिए, एक तो रेस्ट करने के लिए।
फिर ड्राइंग ऑफ नेस्ट्स के लिए, और एक एनुअल फेस्टिवल होता है वहाँ पे सेंट एंथनीज फेस्टिवल। तो इन तीन चीज़ों के लिए आपको एक्सेस देना पड़ेगा आ, हमारे इंडियन फिशरमैन को, जो तमिलनाडु से फिशरमैन जाएंगे, ठीक है। लेकिन उसके अंदर ये एक राइट नहीं था उनका कि वो वहाँ पर फिशिंग राइट्स जो थे वो तमिलनाडु के फिशरमैन को नहीं मिले थे इस एग्रीमेंट के, के टाइम पे, ठीक है। तो लेकिन क्या होता है कि जो तमिलनाडु के जो फिशरमैन हैं वो जब वहाँ पर जो उनके तीन राइट राइट्स हैं उसके एक तरह से अगेंस्ट कई बार जाके वहाँ पर फिशिंग भी करने चले जाते हैं, तो तब वो श्रीलंकन नेवी जो है वो इनको एक तरह से इनके साथ कॉन्फ्लिक्ट में आ जाती है, तब ये सिचुएशन खड़ी हो जाती है, ठीक है। तो ये एक कच्चातीवू आइलैंड जो है ये कॉन्फ्लिक्ट ये हमेशा हमें बहुत पुराना चला आ रहा है हमारे इंडिया और श्रीलंका के बीच में, ठीक है। और ये तमिलनाडु पॉलिटिक्स में भी बहुत एक इम्पॉर्टेंट एक तरह से एक बहुत कॉन्फ्लिक्ट पॉइंट है जिसमें वो सेंटर को अक्यूज़ करते हैं कि आपने हमारे साथ गलत किया एंड ऑल that. तो ये एक बहुत ही कॉन्फ्लिक्ट और एक बहुत ही पॉलिटिकली एक चार्ज्ड एक तरह से टॉपिक है वहाँ पर तमिलनाडु की पॉलिटिक्स का। चलो नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं जो कि है जरेंगा पत्थर। अब ये जरेंगा पत्थर क्या है कि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी वहाँ पर अभी असम में Visit करने लगे हैं, उनके गवर्नमेंट के कोई एक इनिशिएटिव को उन्होंने लॉन्च करना है। तो ये जरंगा पत्थर को चूज़ किया गया है। अब ये पत्थर मतलब वहाँ पर पत्थर है, ठीक है, एक तरह से ये एक ओपन फील्ड है शिव शिवसागर टाउन शिवासागर टाउन का, और ये सेवनटीन सेंचुरी की अहोम प्रिंसेस थी जॉयमती, उनसे रिलेटेड है, ठीक है। तो इसकी हिस्टोरिकल सिग्निफिकेंस थोड़ी सी देख लेते हैं। सिक्सटीन सेवेंटी वन से लेके सिक्सटीन एटी वन तक वहाँ पर जो किंग थे वो नाम के होते थे, लेकिन जो नोबल्स और जो मिनिस्टर्स होते थे वो ही असली रूलर्स होते थे, ठीक है। तो वहाँ पे जो किंग थे जो कि एक तरह से सिंपल एक पपेट्स होते थे वहाँ पे, उन्होंने उनके वहाँ पर एक किंग थे सुलिखपा जिनका नाम था, उनको लोरा राजा भी कहा जाता था। तो उन्होंने ये डिसाइड किया अपने प्राइम मिनिस्टर के साथ मिलके कि मेरे जितने भी आगे हेयर्स हैं जो मेरी मेरे को ख़तरा दे सकते हैं, जो मेरे थ्रोन को ख़तरा दे सकते हैं, मैं उन सबको मार दूंगा, ठीक है, उनको ट्रैक डाउन करके उन सबको मार दूंगा, ठीक है। फिर उन्होंने क्या किया, देखा कि उनका जो नेक्स्ट जो उन इन लाइन कौन थे, प्रिंस गोदापनी, ठीक है। तो वो जो नेक्स्ट इन लाइन थे उन्होंने उनकी तरफ अपना मतलब एक तरह से अपना निशाना किया और वो जो प्रिंस गोदापनी थे वो भाग के नागा हिल्स में छुप गए, ठीक है। जब प्रिंस गोदापनी जाके नागा हिल्स में छुप गए, उससे पहले कि जब कि जो लोरा राजा और उनके जो मैन हैं उनको कैप्चर कर पाते, ठीक है। तो अब उनको वो तो भाग गए, तो जो लोरा राजा ने क्या किया कि जॉयमती को जो है कैप्चर कर लिया, उन, उनको टॉर्चर करना शुरू किया कि बताओ तुम्हारे हस्बैंड हैं कहाँ पे, ठीक है। तो उन्होंने बहुत ज़्यादा उनको टॉर्चर किया और उन, लेकिन फिर भी जो जॉयमती थी उन्होंने अपने हस्बैंड का पता नहीं बताया।
और टॉर्चर सहते सहते वो वहीं पर मर गई, ठीक है। तो जिस जगह पे वो मरी तो उस जगह का नाम है जरेंगा पत्थर, ठीक है। तो इसलिए ये एक वैलर से रिलेटेड है कि उन्होंने अपने जो हस्बैंड की एक तरह से आइडेंटिटी और एक तरह से लोकेशन नहीं बताई और वो उन्होंने उसके उनके लिए अपनी जान दे दी, ठीक है। तो इस चीज़ के लिए ये बहुत फेमस है ये जरेंगा पत्थर और ये असम में शिवासागर टाउन में एक, एक ओपन फील्ड है ये एरिया, ठीक है। थोड़ा सा देखते हैं अहोम्स कौन थे। अहोम्स या फिर ताई अहोम जो थे वो एक एथनिक ग्रुप है जो अभी भी है असम और अरुणाचल प्रदेश में, ठीक है। तो अभी याद रखना कि सिर्फ असम में ही नहीं है, अरुणाचल प्रदेश में भी है। अब ये इनका असल में अपनी लैंग्वेज होती थी और ये इनका अपना एक रिलीजन होता था, लेकिन ओवर द टाइम इन्होंने धीरे धीरे हिंदू रिलीजन को अडॉप्ट कर लिया और असामीज़ लैंग्वेज को इन्होंने अपनी लैंग्वेज बना लिया, ठीक है। आज के टाइम पे ये अहोम कम्युनिटी वहाँ पर चार आई मीन चालीस से पचास लाख के करीब है और ये वहाँ पर इनके जो है ट्राइबल कम्युनिटीज़ के साथ बहुत अच्छे रिलेशन है। और अब इंटर मैरिज की वजह से क्या हुआ है कि जो ये असिमिलेशन का इनका प्रोसेस है जो लोकल कम्युनिटीज़ के साथ वो पूरा हो चुका है, ठीक है। नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं जो कि है एलिफेंट काउंटिंग। तो University of Oxford wildlife conservation research unit और मशीन लर्निंग रिसर्च ग्रुप ने क्या किया है कि एक तरह से अब satellite high resolution satellite imagery का यूज़ करके जो है एलिफेंट की काउंटिंग करनी शुरू किया, ठीक है। तो ये इसका एक तरह से उनका सिग्निफिकेंस क्या है कि इससे क्या होगा कि एग्जैक्ट नंबर ऑफ एलिफेंट्स जो है वो उनको पता करना आसान हो जाएगा as compare to aerial counting, ठीक है। अब एरियल काउंटिंग में क्या होता है कि एक एयरक्राफ्ट से जो है वो एक तरह से उसको जो है इमेजेस को कैप्चर करते हैं और उससे क्या होता है उसके बाद वो काउंटिंग की जाती है, ठीक है। उससे क्या होता है एक तो रिजल्ट भी एक्यूरेट नहीं आते क्योंकि जो है वो आपको पता है कि एयर अगर एयरक्राफ्ट से आप फ़ोटोज़ खींच के जो है वो कैसे गिन सकोगे आप, कितना ज़्यादा वो एक्यूरेट हो पाएगा। और वो एक, एक तो बहुत ही ज़्यादा कॉस्टली भी होता है और लॉजिस्टिकली भी चैलेंजिंग होता है, ठीक है। तो इन्होंने क्या किया है अभी recently Addo national elephant national park है साउथ अफ्रीका में, वहाँ पर सैटेलाइट इमेजरी का यूज़ किया है और ग्राउंड प्रेजेंस की उसमें कोई ज़रूरत ही नहीं पड़ी एलिफेंट्स को मॉनिटर करने के लिए। तो उन्होंने हाईएस्ट रेजोल्यूशन सैटेलाइट इमेज जो है वो कैप्चर की है वर्ल्ड व्यू थ्री से, और उसके बाद जो है उसको जो एलिफेंट्स की काउंटिंग की है, ठीक है। तो ये क्या पहली बार हो रहा है? No, it's not the first time. इससे पहले भी ज्योग्राफिक इंफॉर्मेशन सिस्टम टेक्नोलॉजी का यूज़ करके जो है एशियन एलिफेंट्स की काउंटिंग की जा चुकी है 2002 में, ठीक है। अब ये स्मिथसोनियन साइंटिस्ट कौन से होते हैं? न्यूयॉर्क न्यूयॉर्क में स्मिथसोनियन इंस्टीट्यूशंस हैं, वहाँ पर जो साइंटिस्ट हैं उन्होंने जीआईएस टेक्नोलॉजी का यूज़ किया था और सबसे पहला first satellite tracking project on Asian elephants जो था वो म्यांमार में कंडक्ट किया गया था, ठीक है।
नेक्स्ट टॉपिक हमारा है स्मार्ट एंटी एयरफील्ड वेपन। तो अभी डीआरडीओ ने recently indigenously developed smart anti airfield weapon का एक तरह से टेस्ट किया है ओडिशा कोस्ट से। और ये है क्या, इंडिजिनसली डिज़ाइंड है, developed by DRDO's research centre Imarat RCI Hyderabad में इसको डेवलप किया गया। ये एक तरह से 125 किलो का एक स्मार्ट वेपन है जो कि ग्राउंड एनिमी जो एयरफील्ड एसेट्स हैं जैसे कि रडार्स, बंकर्स, टैक्सी ट्रैक्स या रनवेज, उनको 100 किलोमीटर के ही रेंज से जो है वो टारगेट कर सकता है, ठीक है। तो ये हमारा स्मार्ट एंटी एयरफील्ड वेपन है जिसको डीआरडीओ ने बनाया, तो ये इंडिजिनसली डेवलप्ड है ये। नेक्स्ट हमारा टॉपिक है वी शेप्ड रिकवरी। तो <clears throat> ऑफिशियल्स फ्रॉम आरबीआई जो है वो कह रहे हैं कि इंडिया जो है वो वी शेप्ड रिकवरी की तरफ मूव कर रहा है और उन्होंने लेटर वी को जो है वो एक तरह से वैक्सीन को क्रेडिट दिया है कि वैक्सीन की वजह से जो है वो वी शेप्ड रिकवरी जो है हम उसकी तरफ मूव कर रहे हैं, ठीक है। तो उन्होंने क्या बोला रिपोर्ट में कि एक तो ई कॉमर्स और डिजिटल टेक्नोलॉजीज़ के जितनी भी जो हमारी कंपनीज़ हैं या हमारी इंडस्ट्री है वो ब्राइट स्पॉट्स हैं हमारी रिकवरी में, वो सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूट कर रही हैं हमारी इकोनॉमिक रिकवरी को। और बोल रहे हैं कि जो जीडीपी है वो ऑलरेडी जो है वो पॉजिटिव टेरिटरी में आ चुका है। पहले आपको पता है कि माइनस में था हमारा जीडीपी, कॉन्ट्रैक्ट हो गया था, वो कह रहे हैं वो पॉजिटिव टेरिटरी में आ चुका है और इन्फ्लेशन भी जो है वो धीरे धीरे ईज़ हो रही है। जो फर्स्ट हाफ ऑफ हमारा जो ये 2021-22 है, अभी फर्स्ट हाफ कौन सा होगा 21-22 का, जो हमारा अप्रैल से लेके जो है वो दिसंबर तक का, आई एम सॉरी दिसंबर कह रहा हूँ, अक्टूबर तक का जो पीरियड होगा वो होगा first half of financial year 2021 और 2022, ठीक है। तो उसमें जीडीपी जो ग्रोथ है वो मोस्टली कंजम्पशन ड्रिवन होगी, मतलब जो है पॉपुलेशन जो है वो कंज्यूम ज़्यादा करेगी तो उससे डिमांड बढ़ेगी, उससे फिर सप्लाई भी बढ़ेगी और इकोनॉमी जो है वो किक स्टार्ट होगी, ठीक है। तो वो कंजम्पशन ड्रिवन इकोनॉमी होगी, उसकी वजह से जो है जीडीपी ग्रोथ जो है वो बेनिफिट को, जीडीपी ग्रोथ को बेनिफिट होगा फर्स्ट हाफ में, ठीक है। फिर वो कह रहे हैं कि हमने जो इस टाइम पर रबी क्रॉप्स जो हमारी जो अभी जो जिसकी सोइंग हो चुकी है, जिसको जिसकी जो अभी कटाई मार्च अप्रैल के आसपास होगी, वो जो है बम्पर प्रोडक्शन होने, एग्रीकल्चर प्रोडक्शन होने की एक्सपेक्टेशन है इस बार की, तो 2021 की, तो उससे भी जो है हमारी इकोनॉमिक ग्रोथ को बहुत फ़ायदा मिलने वाला है, ठीक है। अब उन्होंने वी शेप्ड रिकवरी बोला तो हम जितनी भी तरह की इकोनॉमिक रिकवरीज की बात चल रही है वो सारी ही देख लेते हैं, ठीक है। तो सबसे बेस्ट सिनेरियो कौन सा होता है, जेड शेप्ड इकोनॉमिक रिकवरी। अब इसमें क्या होता है कि इकोनॉमिक जो है वो बहुत क्विकली राइज हो जाती है आफ्टर अ क्रैश, ठीक है, और more than make makes up for lost ground, मतलब कि जितना समझ लो कि सौ सौ का हम सौ पे हमारी इकोनॉमी पहले थी और वो कॉन्ट्रैक्ट होकर 90 पे चली गई, तो लेकिन जो वो लॉस्ट ग्राउंड कितना हुआ है इसमें 10 का, ठीक है। तो जो 10 का लॉस हुआ है उसको तो पूरा कर ही लेगी, मतलब ग्यारह दस को तो पूरा कर ही लेगी, बल्कि उससे ज़्यादा पूरा कर लेगी, उसको 11 तक पूरा कर लेगी। तो 101 102 पे आके उसके बाद जो है वो नॉर्मल ट्रेंड लाइन को वह वापस आके और जो है जेड जो राइज होनी शुरू हो जाएगी, ठीक है। मतलब कि उसने पुराना जो अपना लॉस, जो उसको लॉस हुआ था उसको उससे ज़्यादा रिकवर करने के बाद और ज़्यादा वो आगे ग्रोथ की तरफ चल पड़ी। तो सबसे बेस्ट तो यही सिनारियो है, बहुत ही मोस्ट ऑप्टिमिस्टिक, बहुत ही ज़्यादा ऑप्टिमिस्टिक सिनारियो है। ऐसा होना is next to impossible in this current situation, but yes this is the most optimistic scenario. अब हम जो इस टाइम पर सोच रहे हैं वो है वी शेप्ड इकोनॉमिक रिकवरी। इसका मतलब है कि क्विकली वो है जो लॉस्ट ग्राउंड है उसको जल्दी से जल्दी रिकवर कर ले। मतलब अगर 10 जो है वो कॉन्ट्रैक्ट हुआ था हमारा 10% का, तो 10% को जल्दी से उसको रिकवर कर ले और नॉर्मल ग्रोथ जो ग्रोथ ट्रेंड लाइन थी उसको उसको वो टच करना शुरू कर दे। जैसे पहले हमारी 7-8% जो भी ग्रोथ हो रही थी उसको दोबारा से अचीव करना शुरू कर दे वो, ठीक है। नेक्स्ट हमारा है U shaped recovery. U shaped recovery में क्या होता है कि गिरने के बाद इकोनॉमी जो है वो नीचे गिरने के बाद स्ट्रगल करती है थोड़ा। अब यू शेप्ड क्या है कि एक बाथ टब की टाइप टाइप शेप है, जैसे ये बिल्कुल नीचे नीचे गिरने के बाद वो थोड़ा सा उठने में उसको ट्रबल होती है, थोड़ा टाइम वो स्ट्रगल करती रहती है करती रहती है और लो ग्रोथ रेट रहता है थोड़ा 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 नीचे, उसके बाद वो राइज करने शुरू करती है धीरे धीरे धीरे, ठीक है। तो पहले तो नीचे गिरी, उसके बाद स्ट्रगल कर रही है ऊपर चढ़ने के लिए, तो मतलब यू शेप नीचे ही नीचे ही घूमती जा रही है, उसके बाद वो धीरे धीरे ऊपर उठी, इसलिए इससे क्या होगा, यू शेप्ड इकोनॉमिक रिकवरी है, ठीक है। डब्ल्यू शेप्ड इकोनॉमिक रिकवरी क्या है, जिसमें ग्रोथ पहले नीचे गिरती है, फिर ऊपर उठती है, फिर नीचे एक बार गिरती है, फिर दोबारा ऊपर उठना शुरू होती है, तो एक डब्ल्यू लाइक चार्ट बना लेती है, ठीक है। एल शेप्ड रिकवरी सबसे वर्स्ट केस सिनारियो, जिसमें अगर एक बार ग्रोथ नीचे गिर गई तो वो नीचे ही रहती है और रिकवर नहीं होती बहुत ही लंबे टाइम तक, ये सबसे वर्स्ट केस सिनारियो होता है, ठीक है। जे शेप्ड रिकवरी जो है वो तो बहुत ही अनरियलिस्टिक है, जिसके अंदर ग्रोथ जो है वो इतनी ज़्यादा शार्पली राइज होएगी और वो राइज होती ही रहेगी, तो इट्स नॉट पॉसिबल, ये तो ऐसा हो नहीं सकता। But yes there is a scenario कि जो जे शेप्ड रिकवरी की तरफ भी एक तरह से साइन करता है, ठीक है। एक है हमारी swoosh shaped recovery. Swoosh shaped recovery क्या होता है, हमारा जैसे नाइक नाइकी का लोगो होता है, आपको पता है ना, ऐसा ऐसे एक एरो की तरह होता है, नाइकी की तरह, नाइकी का साइन आपको पता होगा। तो उसमें क्या होता है कि पहले जब गिरी इकोनॉमी, उसके बाद धीरे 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 ही जो है वो रिकवरिंग रिकवर करना क्विकली शुरू कर देती है और slow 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 recover करती है और फिर धीरे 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 जो है वो हमारी नॉर्मल ट्रेंड लाइन को अचीव कर लेती है, ठीक है। अब लास्ट हमारा है inverted square root shaped recovery. अब इसमें क्या होता है, ये जॉर्ज सोरोस जो हमारे फाइनेंशियर थे एक बहुत फेमस, उन्होंने ये टर्म को कॉइन किया था। इट्स नॉट इंपॉर्टेंट, आपको नाम याद रखने की जरूरत नहीं है। तो inverted square root shaped recovery क्या है कि rebound from the bottom, growth slows and settles a step down. मतलब नीचे से ऊपर उठेगी और धीरे धीरे ग्रोथ स्लो हो जाती है और उसके बाद नीचे एक बार और नीचे जाके वहाँ पर स्टेप डाउन हो जाती है, ठीक है। मतलब नीचे से ऊपर उठी, फिर ग्रोथ जो है वो स्लो हो गई और उसके बाद नीचे थोड़ा सा नीचे आके वहीं पर सेटल हो गई, ठीक है। तो ये भी एक सिनेरियो होता है। Of course this is not going to happen, let's be optimistic. और एक हमने अपने पहले ही पढ़ा है के शेप्ड इकोनॉमिक रिकवरी, जिसके अंदर हमने पढ़ा था कि इनकम इनइक्वालिटी जो है, हमने कुछ दिन पहले भी Prelims Booster में किया था ना, इनका कि economists are fearing a K shaped economic recovery, जिसके अंदर क्या होगा कि अमीर और अमीर होते जाएंगे, गरीब और गरीब होते जाएंगे, ठीक है। जो नीचे का जो, जो हमारा तबका है वो और नीचे जाता जा रहा है और जो हमारे अमीर लोग हैं वो और ऊपर जाते जा रहे हैं। तो वो के शेप्ड इकोनॉमिक रिकवरी जो था वो हमारे लिए इनकम इनइक्वालिटी की तरफ साइन था, ठीक है। तो वो भी एक सिनेरियो है, but of course we are moving towards V shaped economic recovery, so it's a very good sign for India. तो ये आरबीआई ने भी इसको भी, ऑफिशियल्स ने भी इसको नोट किया है और कहा है कि ऐसा पॉसिबल है कि हम वी शेप्ड रिकवरी की तरफ जा रहे हैं। सो ठीक है, तो ये हमारे आज के टॉपिक्स थे, इसके ऊपर आप MCQs कर लेना। We'll meet next on Monday. Until then, goodbye and take care.